इन्हें जो सलोना साजन मिला है ऐसा तो किसी का नहीं होगा, सात फेरों के साथ। अभी हमारी मीठी मुन्नी बहन, जिनके अंदर त्रिमूर्ति क्या मैं तो कहूँगी सभी को साथ में लेकर के आई हैं, जैसे बीज में झाड़ समाया होता है ऐसे मुन्नी बहन के अंदर अभी मीठी मोहिनी बहन, बड़ी दादी जी, जानकी दादी जी, गुलजार दादी जी, हमारे त्रिमूर्ति भाई, जो कुछ भी है और जो एडवांस पार्टी में गए हैं, सभी के दिल का उद्गार इनके दिल में समाया हुआ है। इन्होंने बहुत नज़दीक से उनसे बहुत कुछ पाया है और जो पाया है वो बांट रही हैं। तो हमारी मुन्नी बहन जो सभी को अपने साथ में लेकर के आई हुई हैं, और आप सब जानते हैं कि ऐसी कुशल कार्यकर्ता है कि कैसा भी प्रोग्राम मधुबन में हो, किसी भी प्रकार का प्रोग्राम हो, विश्व में सबसे टॉप का होता है और सभी के दिल में वो छाप लग जाती है। तो मुन्नी बहन ने अभी तक पता नहीं कितनी कन्याओं का समर्पण कराया होगा, लेकिन आज इनके लिए अपने साथ सबको साथ में समा के जो लाई हैं वो क्या लाई हैं वो हम सब अपनी झोली में भरेंगे।
ओम शांति। आज का दिन बहुत शुभ और महान है। आज पच्चीस कन्याएं जो त्याग मूर्त है, तपस्वी मूर्त है, अथक सेवाधारी है, जिन्होंने अपने जीवन का फैसला किया है तो हमें प्रभु अर्पण होना है, तो आज उनका प्रभु अर्पण समर्पण समारोह है, जो मन से तन से बाबा के ऊपर अर्पण हो रही है। मधुबन में भी ऐसे सुंदर समागम बहुत होते हैं और हम करनाने के निमित्त भी बनते हैं, लेकिन आज यहाँ का भी सुंदर समागम देख करके मुझे मन में बहुत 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 हर्ष हो रहा है। आज इन कन्याओं का समर्पण देख करके मुझे मेरा बचपन याद आ रहा है। जब मैं सोलह साल की थी तब बाबा के इस महायज्ञ मधुबन में आई थी। तब तो ऐसे समर्पण नहीं होते थे, ये समर्पण की प्रथा तो बाद में शुरू हुई है। लेकिन जैसे कहा बहनों ने, सात फेरों के सात वचन, तो जब हम यज्ञ में आए तो ये हमारा महान सौभाग्य है, पद्मा पदम भाग्य है, जो हमारा ये छोटा सा जीवन वरिष्ठ भाई बहनों के साथ बयालीस साल तक बीता है। जैसा कि बहन जी ने बताया, तो हमने सभी दादियों की पालना ली है और सभी दादियों से, सभी वरिष्ठ भाइयों से बहुत बहुत कुछ सीखा है, जो अभी एक एक के नाम से तो क्या बताएं, लेकिन अगर आप पूछो तो बड़ी दादी जी ने हमको शुरू से ही ये सात वचन दिए थे जो हमने पालन किए, जो मैं आज इन बहनों को भी कहूँगी तो वो सब खड़ी होकर के हाथ हिलाएंगी, तो वो ये सात वचन हमेशा के लिए पालन करेगी। वो सात वचन है। तो मुझे बाबा का आज्ञाकारी बनकर के रहना है। हाथ हिलाओ। मुझे बाबा का वफादार बन के रहना है। मुझे बाबा का फरमानदार बन के रहना है। मुझे बाबा का ईमानदार बन के रहना है। मुझे बाबा का फेथफुल होके रहना है। सच्चाई और सफाई से रहना है। एक बाबा दूसरा न कोई। सदा सदा के लिए ईश्वरीय मर्यादाओं पर चलना है। कभी भी कोई भी मर्यादा सपने में भी हमारे से उल्लंघन नहीं हो। और एक बात हमेशा याद रहे, जैसा कर्म मैं करूँगी मुझे देख कर के सब करेंगे। कभी भी हमको किसी की कमियों को नहीं देखना है, लेकिन सदा सर्व के गुणों को देखना है। बाबा की सेवा में ऑल राउंड बन के रहना है। हर कार्य अटेंशन से करना है, एक्यूरेट करना है, परफेक्ट करना है। यही आदर्श ब्रह्मा कुमारी का जीवन है। तो मेरा तो यही कहना है, मेरा सबके प्रति यही दिल में शुभ भावना है, जो मैंने बचपन से बड़ी दादी जी से, दीदी मनमोहिनी जी से, दीदी चंद दादी चंद्रमणि जी से, मनोहर इंदिरा दादी से, शांतामणि दादी जी से, अपनी मीठी मीठी मोहिनी बहन जी से, जानकी दादी जी से, गुलजार दादी जी से, हमारे मीठे निर्वैर भाई जी से और बृजमोहन भाई जी से, रमेश भाई जी से, अन्य भी जो हमारे वरिष्ठ भ्राताएँ हैं, जगदीश भाई जी से, बचपन से यही सब बातें सीखी है जिसको हमने अपने जीवन में धारण किया और आज हम आदर्श ब्रह्मा कुमारी बने। तो हमारी ऐसी ही सब जो बहनें हैं वो ऐसे आदर्श ब्रह्मा कुमारी बनकर के दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करते हुए सदा आगे आगे बढ़ती रहे। और इनके जो लौकिक माता पिता आए हैं उनके प्रति मेरी बहुत बहुत मुबारक है, शुभ भावना है, जिन्होंने अपनी बच्ची को प्यारे प्रभु के ऊपर खुशी खुशी से अर्पण किया है, दान किया है। कन्यादान का महत्व बहुत है, तो आपका भी पुण्य का खाता बहुत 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 बढ़ेगा। ओम शांति।
ओम शांति। बीच में झाड़ को कैसे समा के लाई हैं। सात वचन की बात थी, लेकिन आप सबने अगर उंगलियों पर गिनती किया होगा तो मुन्नी बहन जी ने इक्कीस वचन सुनाए हैं। मैं इक्कीस तो रिपीट नहीं करूंगी, लेकिन शुरू में सबसे पहले जो इन्होंने सुनाया कि आज्ञाकारी, तो मम्मा का वो वचन कि हुक्म ही हुक्म चला रहा है। और उसके बाद जो इन्होंने दूसरा सुनाया कि वफादार, ये हमारी बड़ी दीदी दादी जी का मूल वचन था कि सदा बाबा के यज्ञ के साथ, बाबा के परिवार के साथ और अपने जीवन के साथ भी वफादार रहो। ऐसे मुन्नी बहन ने हम सभी को इक्कीस वचनों से सजाया। तो मीठी मम्मा, मीठी दादी जी, दीदी जी और साथ साथ में हमारी जानकी दादी जी, गुलजार दादी जी, मीठी मोहिनी बहन और रमेश भाई जी, बृजमोहन भाई जी, अर्थात सारे इक्कीस रतन इस सभा में उपस्थित हो गए हैं। मैं किन शब्दों से मुन्नी बहन का धन्यवाद करूं कि उन्होंने हम हमारे बीच में उड़ीसा के इस मंच पर सभी को ला करके खड़ा कर दिया है। अभी इसके बाद शुभकामना देने के लिए मैं कैप्टन श्री यशवंत कुमावती जी कुमावती जी को बुला रही हूँ, commanding officer Indian Navy ship. वो अपने पास शुभकामनाएं लेके आए हैं इन कन्याओं के लिए, वो हमारे सामने शुभकामनाएं रखेंगे।
आदरणीय कमलेश दीदी, आदरणीय निर्भय भाई जी, मुन्नी दीदी, Nirmala Didiji, अन्य सभी दीदियाँ और मेरे सभी भाई बहनों, जैसा कि अस्मिता बहन जानती हैं, हम फौजी बोलने में बड़े माहिर होते हैं। जब भी भाषण देने को बोलो बड़े आसानी से भाषण देने लगते हैं, लेकिन आज यहाँ खड़ा होकर के मैं आप सबके सामने कबूल करता हूँ कि मेरी बोलती बंद है। मैं कैसे बोलूँ, जहाँ जिस स्टेज के ऊपर स्वयं देवी देवता विराजमान हो, मैं वहाँ कैसे बोलूँ? मैं कैसे इन देवी स्वरूप बहनों को जो समर्पण फॉर्मली आज शायद कर रही हैं, लेकिन वो तो ऑलरेडी समर्पित हैं, मैं उनके सामने कैसे बोलूं? मेरी क्या औकात है कि मैं उनको आशीर्वाद दूं? वो तो स्वयं हम सभी को आशीर्वाद देने के काबिल अपने आप को ऑलरेडी बना चुकी हैं। इसलिए मैं सिर्फ और सिर्फ परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा कि अगर मेरी प्रार्थना में कुछ भी शक्ति है तो मेरी प्रार्थना सुनकर इन सभी बहनों को और ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति दे, ताकि वह सब हम सबको बांट सके और इसे पूरे संसार में बढ़ा सके। अभी मेरे नज़दीक जो भाई साहब बैठे थे वो मुझे पूछ रहे थे आप कौन हैं, क्या आपकी बिटिया भी समर्पित हो रही है? तो जब मैंने बोला नहीं तो उनको बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये फिर कौन है, यहाँ क्यों खड़े हुए हैं। मैं बता दूं, मैं यहाँ खड़ा हूँ कमलेश दीदी और अस्मिता बहन की वजह से। हमारे नेवी में जितने भी नेवी और कोस्ट गार्ड में जितने भी नौसैनिक भर्ती होते हैं वह सब मेरे यहाँ से ट्रेनिंग शुरू करते हैं। चाहे वह किसी भी ब्रांच में हो, उनका कोई भी ब्रांच में काम हो, वो मेरे यहाँ से पहले आते हैं। हम उनको बेसिक ट्रेनिंग देते हैं और उसके बाद वो आगे सब जगह जाते हैं। और पिछले दो साल में मैंने कमान संभाला था और तब से कमलेश दीदी की मदद से हमने अश्मिता बहन और अन्य बहनों को बुलाकर वहाँ पर एक प्रोग्राम शुरू किया, जिसके कारण अब तक अश्मिता बहन दस हजार नौसैनिकों को ऑलरेडी ट्रेनिंग दे चुकी हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ Rajyoga education research foundation Mount Abu का, मैं शुक्रगुजार हूँ कमलेश दीदी का, जिन्होंने अपने यहाँ सेंटर से बहनों को भेजा हमारे यहाँ। मैं शुक्रगुजार हूँ उन सब बहनों का जो बार बार हमारे यहाँ रह के बालूगांव में अपने सेंटर में रह कर के और कई महीनों तक हमारे प्रशिक्षार्थियों को शिक्षा देती है। उसको देख करके और गाबा भाई ने जो है सेम प्रोग्राम ऑफिसर्स की जहाँ ट्रेनिंग होती है, basic training Indian Naval Academy, वहाँ भी शुरू करवाया। उसका नतीजा यह है कि अब से पूरा नेवी में हर एक ऑफिसर और हर एक सेलर दोनों नेवी और कोस्ट गार्ड में राजयोग का प्रशिक्षण ले चुका होगा। कोई एक भी आदमी ऐसा नहीं होगा जिसने ये प्रशिक्षण नहीं लिया है। और ये सब आप लोगों की आशीर्वाद से हुआ है। इसके लिए मैं तहे दिल से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
प्यारे बाबा ने हम सबको भी पहले शिप में बिठाया कि बच्चे तुम्हारा लंगर पुरानी दुनिया से उठ गया है, तुम नई दुनिया की ओर जा रहे हो। अभी निर्भर भाई जी गिफ्ट दे रहे हैं यशवंत भाई जी को। अभी हम जो आज का मुख्य कार्यक्रम है, आकर्षित कार्यक्रम है और और फाउंडेशन कार्यक्रम है, हमारे हिंदी में एक गीत बजता था, सुनते थे, अभी तो बहुत दिनों का वो गीतों से कोई संबंध नहीं है। आज इनकी शादी में मुझे संकल्प आ रहा है, बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, क्योंकि जब हमारी शादी हुई, जब हम बाबा के पास आए तो ना शर्तें थी ना समर्पण था, बिना शर्त के हम बाबा से प्यार किए, बाबा के पास आ गए। लेकिन आज जो कन्याएं आती हैं बहुत सारी शर्तें निभाती हैं और बाबा को समर्पण होती हैं, लेकिन उसमें क्या क्या संकल्प लेते हैं, वो संकल्प आज हमारे सामने मंच पर सत्यनारायण भाई अपना एक एक सत्यनारायण भाई लेटर पढ़ेंगे और कन्याएं उसके पीछे ओथ लेंगी। सत्यनारायण भाई।
विश्व के कल्याणकारी, सर्व के आधार मूर्त, उद्धार मूर्त, प्यारे माता पिता बाप दादा
माता पिता बाप दादा
तथा निमित्त बनी हुई
तथा निमित्त बनी हुई
राजयोगिनी डॉक्टर निर्मला दीदी,
राजयोगिनी डॉक्टर निर्मला दीदी,
लक्ष्मी मुनि बहन जी,
लक्ष्मी मुनि बहन जी,
राजयोगी निर्भर भाई जी
राजयोगी
तथा अन्य वरिष्ठ भाई बहनें
तथा अन्य वरिष्ठ बहन,
हमें यह बहुत खुशी है,
हमें यही बहुत खुशी है
तथा अपने भाग्य पर नाज है
तथा
कि विश्व परिवर्तन के
विश्व परिवर्तन के
श्रेष्ठ कार्य में
श्रेष्ठ कार्य में
सहयोगी बनने का
सहयोगी बनने का
परम सौभाग्य
परम सौभाग्य
हमारी पुत्री को प्राप्त हुआ है।
हमारी पुत्री को प्राप्त हुआ है।
हमारी लौकिक पुत्री
हमारी लौकिक पुत्री
अपने अपने कन्याओं का नाम लेंगे।
मंजुलता का,
अस्मिता का, पवित्र निर्मल शांत और आनंदमय
पवित्र
जीवन देखकर
शांत और
इन्हें ईश्वरीय कार्य अर्थ
दिल में
समर्पित करने की
समर्पित करने की
दिल से शुभ इच्छा उत्पन्न हुई है।
दिल पर शुभ इच्छा उत्पन्न हुई है।
तो आज छब्बीस फरवरी दो हज़ार बारह के
ओ आज छब्बीस फरवरी दो हज़ार बारह के शुभ दिन पर
शुभ दिन पर हम इस विशाल सुंदर और सर्वश्रेष्ठ कार्य के लिए अपनी अपनी आंतरिक इच्छा
आप अपनी इच्छा और प्यार से
व प्यार से इन्हें समर्पित कर रहे हैं।
इन्हें समर्पित कर रहे हैं।
साथ साथ हमें यह भी पता है कि
साथ साथ हमें
यह भी पता है कि
प्रेम तथा कायदे के
कार्य के love and law
love and law संतुलन से बैलेंस स्वयं भगवान तथा विश्व के सर्वात्माओं की दुआएं
स्वयं भगवान तथा विश्व के सब दुआएं
प्राप्त होती है
प्राप्त होती है।
इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय के
ईश्वरीय विश्वविद्यालय के भाई बहन के
भाई बहनों के पवित्र त्यागमय सेवामय जीवन की श्रेष्ठ धारणा
जीवन की श्रेष्ठ धारणा
पवित्रता के नियम को
पवित्रता के नियम को
भी हम जानते हैं
भी हम जानते हैं।
यदि इस नियम में
यदि इस नियम में
पूर्ण पूर्ण रीति से मेरी बच्ची न चल सके वह ईश्वरीय मर्यादाओं के विरुद्ध
पूर्ण रीति से मेरी बच्ची न चल सके और ईश्वरीय मर्यादा के विरुद्ध से
कोई कर्म करे तो इसके जीवन के प्रति
इस जीवन के प्रति
हम संपूर्ण जिम्मेवार हैं।
हम संपूर्ण जिम्मेवार है।
अथवा आप इसके प्रति
तथा इसके प्रति
जो भी कदम उठाएंगी
जो भी कदम उठाएंगी
उसमें उसमें हम संपूर्ण सहमत रहेंगे।
उसमें हम संपूर्ण समर्थ रहेंगे।
अंत में हम यही कहेंगे कि
अंत में यही कहेंगे कि
भगवान के इस कार्य में
भगवान के इस कार्य में हमारी बच्ची दिनों दिन
हमारी बच्ची दिनों दिन तन मन से संपूर्ण सहयोगी बन
तन मन से संपूर्ण सहयोगी बन
अपना श्वास समय
अपना श्वास समय
मन वचन कर्म
मन वचन कर्म
सफल करेंगी और अन्यों को कराएंगी
सफल करेंगी और अन्यों को कराएगी।
ओम शांति।
ओम शांति।
अभी हमारी कन्याएं खुद दृढ़ प्रतिज्ञा करने के लिए जा रही हैं, तो मीठी अस्मिता बहन पहले प्रतिज्ञा बोलेंगी और उनके साथ साथ सारी कन्याएं उसको रिपीट करेंगी। ओथ लेने के लिए जा रही है अपने समर्पण जीवन के लिए। मीठी अस्मिता बहन।
ओम शांति। मैं दृढ़ संकल्प के साथ
मैं दृढ़ संकल्प के साथ
निश्चय पूर्वक यह कहती हूँ
निश्चय पूर्वक यह कहती हूँ
कि सारे विश्व की आत्माओं के
कि सारे विश्व की आत्माओं के
पिता कल्याणकारी परमात्मा
पिता कल्याणकारी परमात्मा
शिव ज्योतिर्बिंदु स्वरूप हैं।
शिव ज्योतिर्बिंदु स्वरूप है।
वे वर्तमान समय
वे वर्तमान समय
हर कल्प अनुसार
हर कल्प अनुसार
इस धरा पर अवतरित होकर
इस धरा पर अवतरित होकर
प्रजापिता ब्रह्मा के साकार माध्यम द्वारा
प्रजापिता ब्रह्मा के साकार माध्यम द्वारा गीता ज्ञान
गीता ज्ञान एवं राजयोग की शिक्षा के द्वारा
एवं राजयोग की शिक्षा के द्वारा
हम आत्माओं को पावन बना रहे हैं।
हम आत्माओं को पावन बना रहे हैं।
मुझे यह निश्चय है
मुझे ये निश्चय है
कि परमात्मा प्रदत्त
कि परमात्मा प्रदत्त
इस ज्ञान के द्वारा
इस ज्ञान के द्वारा
नई दैवी सृष्टि की स्थापना के लिए
नई दैवी सृष्टि की स्थापना के लिए
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय कार्यरत है।
कार्यरत है। मैंने अपने स्वविवेक,
मैंने अपने स्वविवेक, स्वेच्छा
स्वेच्छा तथा अनुभव के आधार पर
तथा अनुभव के आधार पर यह निर्णय लिया है
यह निर्णय लिया है कि अब मैं अपना सारा जीवन
कि अब मैं अपना सारा जीवन
परमात्मा के इस पुनीत कार्य में
परमात्मा के इस पुनीत कार्य में
समर्पित कर सफल करूं।
समर्पित कर सफल करूं।
अतः आज रविवार
आज रविवार
छब्बीस फरवरी दो हज़ार बारह को
छब्बीस फरवरी दो हज़ार बारह को
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की मुख्य प्रशासिका
मुख्य प्रशासिका एवं विश्व की सर्वश्रेष्ठ स्थित प्रज्ञा
एवं विश्व की सर्वश्रेष्ठ स्थित प्रज्ञा
राजयोगिनी दादी जानकी जी की
राजयोगिनी दादी जानकी जी की
सूक्ष्म उपस्थिति में
सूक्ष्म उपस्थिति में तथा
तथा राजयोगिनी डॉक्टर Nirmala Didiji,
राजयोगिनी डॉक्टर Nirmala Didiji, लक्ष्मी बहन जी
लक्ष्मी बहन जी, एवं वरिष्ठ भ्राता निर्वैर जी के
एवं वरिष्ठ भ्राता निर्वैर जी के सानिध्य में
सानिध्य में आयोजित समर्पण समारोह के
आयोजित समर्पण समारोह के
इस सौभाग्यपूर्ण अवसर पर
इस सौभाग्यपूर्ण अवसर पर प्राण प्यारे
प्राण प्यारे अव्यक्त बाप दादा
अव्यक्त बाप दादा
एवं सर्व ब्राह्मण परिवार के समक्ष
एवं सर्व ब्राह्मण परिवार के समक्ष
यह प्रतिज्ञा करती हूँ
यह प्रतिज्ञा करती हूँ,
मैं अपने दिल में
मैं अपने दिल में
सदा एक दिलाराम
सदा एक दिलाराम
शिव बाबा को ही बसाऊंगी।
शिव बाबा को ही बसाऊंगी।
सदा श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ शिव बाबा की
सदा श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ शिव बाबा की
श्रीमत पर संपूर्ण चलूंगी।
श्रीमत पर संपूर्ण चलूंगी।
सदा शिव बाबा
सदा शिव बाबा
तथा उनके द्वारा
तथा उनके द्वारा
रचित यज्ञ के प्रति
रचित यज्ञ के प्रति आज्ञाकारी, ईमानदार वफादार बनकर
आज्ञाकारी, ईमानदार और वफादार बनकर सच्चाई एवं दिल की सफाई से चलूंगी।
सच्चाई एवं दिल की सफाई से चलूंगी।
मन, वचन और कर्म से पवित्रता के व्रत का पालन करूंगी।
मन, वचन और कर्म से पवित्रता के व्रत का पालन करूंगी।
शिव बाबा मुझे जहाँ बिठाए, जो खिलाए, जो पहनाए, इस कथन को अपने जीवन का श्रृंगार बनाऊंगी।
शिव बाबा मुझे जहाँ बिठाए, जो खिलाए, जो पहनाए, इस कथन को अपने जीवन का श्रृंगार बनाऊंगी।
ऐसा कोई कर्म नहीं करूंगी,
ऐसा कोई कर्म नहीं करूंगी
जिससे लौकिक और अलौकिक परिवार का
जिससे लौकिक और अलौकिक परिवार का नाम बदनाम हो।
नाम बदनाम हो। सदा ब्राह्मण कुल दीपक बनकर
सदा ब्राह्मण कुल दीपक बनकर
ब्राह्मण कुल का नाम
ब्राह्मण कुल का नाम रोशन करूंगी।
रोशन करूंगी। ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति। अभी ये कन्याएं एक एक करके शिव बाबा को वरमाला पहनाएंगी और इसके साथ साथ हमारी कुमारियां डांस करेंगी। मैं तो अपने शिव की पुजारन बनूंगी।
आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना, हाय मेरे दिल में यूं ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके। आँखों में तुम बसे हो सपने हजार बनके, आँखों में तुम बसे हो सपने हजार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना, हाय मेरे दिल में यूं ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बहार बनके।
घूंघट में हर कली थी, रंगों में ना ढली थी। घूंघट में हर कली थी, रंगों में ना ढली थी, ना शौक थी हवाएं, न खुशबू मन चली थी। आया है अब के मौसम कैसा खुमार बनके, आया है अब के मौसम कैसा खुमार बनके, मेरे दिल में यूं ही रहना, हाय मेरे दिल में यूं ही रहना, तुम प्यार प्यार बनके आए हो मेरे जिंदगी में तुम बहार बनके।
मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, ओ मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी। मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, हो मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी।
इस गीत के समाप्त होते ही हमारा भाइयों का ग्रुप डांस के लिए तैयार रहेगा। संतोष भाई, ब्रिज भाई, मनमत भाई, विभूति भाई का ग्रुप। आज मेरी बहना की शादी है।
मैं तो पहनूंगी जोगन का चोला, मैं तो पहनूंगी जोगन का चोला, वो है पारस महादेव भोला। मैं तो पहनूंगी जोगन का चोला, वो है पारस महादेव भोला। चरण छू कर मैं कुंदन बनूंगी, चरण छू कर मैं कुंदन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी। मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी।
नहीं मिलते हैं अनुरागियों को, नहीं मिलते हैं अनुरागियों को, शिव तो मिलते हैं बैरागियों को, नहीं मिलते हैं अनुरागियों को, शिव तो मिलते हैं बैरागियों को। मैं भी उनकी बैरागन बनूंगी, मैं भी उनकी बैरागन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी। करके जी जान से उसकी भक्ति, शिव से मांगूंगी नारी की मुक्ति। करके जी जान से उसकी भक्ति, शिव से मांगूंगी नारी की मुक्ति। नारी जाति का दर्पण बनूंगी, नारी जाति का दर्पण बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, अपने भोले की जोगन बनूंगी, मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, ओ मैं तो शिव की पुजारन बनूंगी, अपने भोले की जोगन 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 बनूंगी।
इसके बाद ये भाइयों का एक लास्ट है, बहना की ये हाथ में आप देंगे ना माला, ये दो दो ये हाथ में आप देंगे ना।
अभी मुन्नी बहन जी, निर्वैर भाई जी, कमलेश बहन और सुलोचना बहन को सेंटर के लिए जो मधुबन से आई हुई सौगात दे रहे हैं, आप तालियां तो बजाइए ना जोर से।
मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया, मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया, सज के आएंगे दूल्हे राजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया। सोलह सिंगार मेरी बहना करेगी, सोलह सिंगार मेरी बहना करेगी, टीका चढ़ेगा और हल्दी लगेगी, बहना के होठों पे झूलेगी नथनिया, और झूमेंगे दूल्हे राजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया। सेज पे बैठेगी तो डोली पे चलेगी, सेज पे बैठेगी तो डोली पे चलेगी, धरती पे बहना रानी पाँव न धरेगी, पलकों की पालकी पे बहना को बिठा के ले जाएंगे दूल्हे राजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, भैया राजा बजाएगा बाजा, मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया।
सजना के घर चली जाएगी जो बहना, सजना के घर चली जाएगी जो बहना, होंठ हंसेंगे मेरे रोएंगे ये नैना। रखिया के रोज रानी बहना को बुलाऊंगा, लेके आएंगे दूल्हे राजा। भैया राजा बजाएगा बाजा, भैया राजा बजाएगा बाजा। मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया, सज के आएंगे दूल्हे राजा। भैया राजा बजाएगा बाजा, भैया राजा बजाएगा बाजा। मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया।
दुल्हनिया। ओम शांति। अभी कन्याएं लाइन में लगेंगी। सबसे पहले निर्मला दीदी के पास आएंगी, निर्मला दीदी से टोली लेंगी, मुन्नी बहन जी से बैच पहनेंगी और भाई साहब से मेमोंटो लेंगी। कन्याएं अभी सामने लाइन से आए, कन्याएं सभी सामने लाइन से आए, कन्याएं लाइन से आइए, कन्याएं लाइन से आएंगे, निर्मला दीदी से टोली लेंगे, कमलेश बहन से गिफ्ट लेंगे, मुन्नी बहन बैच पहनाएंगी। कन्याएं आ
तारों का चमकता गहना हो, तारों का चमकता गहना हो,
Kamlesh बहन से गिफ्ट लेंगे, मुन्नी बहन जी से बैच पहनेंगे और भाई साहब जी मोमेंटो लेंगे।
फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। ये फूल तुम्हारे जेवर हैं, ये चांद तुम्हारा आईना, तुम जब ऐसे शर्माती हो दूल्हे का धड़कता है सीना। हर आईना तुमको देखे, तुम तो ऐसी शहजादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो।
भाई लोग, कन्याओं के भाई बड़ी खुशी से नाच रहे हैं, इनके साथ हम सब मन से नाच रहे हैं। ये तन से और मन से नाच रहे हैं, हम सब मन से तालियां बजाते रहो, तभी तो शादी की रौनक है ना।
मेरी बहना है फूल बहारों का, मेरी बहना है नूर नजारों का। मेरी बहना के जैसी कोई बहना नहीं, बिना इसके कहीं भी मुझे रहना नहीं। जैसे हैं चांद सितारों में, मेरी बहना है एक हजारों में। हम जैसे भोले भालों की, ये दुनिया तो है दिल वालों की।
ये दुनिया है दिल वालों की, ये दुनिया है दिल वालों की।
बहुत खूब अरुण भाई, लगता है आप तो सोलह साल के हो गए अब।
तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। खुशियों के महलों में बैठो, कोई गम न तुम्हारे पास आए, ना उम्र का पहरा हो तुम पे, मेरे दिल की दुआ ये रंग लाए। रब हंसता हुआ रखे तुमको, तुम तो हंसने की आदी हो। उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो। तारों का चमकता गहना हो, फूलों की महकती वादी हो, उस घर में खुशहाली आए जिस घर में तुम्हारी शादी हो।
ओम शांति। आपको एक खुशी की बात सुना रही हूँ कि आज के दिन में जबकि हमारा प्लेटिनम जुबली का प्रोग्राम होने वाला है, उसी उपलक्ष्य में सारे यज्ञ के अंदर सभी पच्चीस कुमारियों के माता पिता की तरफ से पिचहत्तर पिचहत्तर चीज़ें एक प्रकार की माउंट आबू मधुबन में स्वाहा होंगी और आपका भाग्य बनेगा, इसलिए जाएगा।
बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले।
बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले। मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले। नाज़ों से तुझे पाला मैंने, कलियों की तरह फूलों की तरह। बचपन में झुलाया है तुझको बाहों ने मेरी झूलों की तरह। मेरे बाग की है नाजुक डाली, तुझे हर पल नई बहार मिले। मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। जिस घर से बंधे हैं भाग तेरे, उस घर में सदा तेरा राज रहे। होठों पे हंसी की धूप खिले, माथे पे खुशी का ताज रहे। कभी जिसकी जोत ना हो फीकी, तुझे ऐसा रूप सिंगार मिले। मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। बीते तेरे जीवन की घड़ियां आराम की ठंडी छाँव में, कांटा भी न चुभने पाए कभी मेरी लाडली तेरे पाँव में। उस द्वार से भी दुख दूर रहे, जिस द्वार से तेरा द्वार मिले।
मैके की कभी ना याद आए, ससुराल में इतना प्यार मिले। बाबुल की दुआएं लेती जा, जा तुझको सुखी संसार मिले। बाबुल की दुआएं लेती जा।
बाबुल दे दो दुआ आज तो प्यार से, बाबुल दे दो दुआ आज तो प्यार से। जा रही दूर मैं तेरे संसार से, तेरे संसार से, बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से, बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से। जा रही दूर मैं तेरे संसार से, तेरे संसार से, बाबुल दे दो दुआ आज तो प्यार से। प्यार से बोल दो अब तो जिद छोड़ दो, प्यार से बोल दो अब तो जिद छोड़ दो, तार टूटे सभी आज तो जोड़ दो, तार टूटे सभी आज तो जोड़ दो। जाओ आशीष ले तेरे द्वार से, तेरे द्वार से। बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से, बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से। मेरे मन में न कोई है शिकवा गिला, मेरे मन में न कोई है शिकवा गिला, भाई भगवान जैसा मुझे है मिला, भाई भगवान जैसा मुझे है मिला। मेरा जीवन सजा इसके उपकार से, उपकार से। बाबुल दे दो दुआ आज तो प्यार से, बाबुल दे दो दुआ आज तो प्यार से।
बहना आंसू के मोती ना बिखराओ तुम, बहना आंसू के मोती ना बिखराओ तुम, जाके साजन के घर सारे सुख पाओ तुम, शुभ सुहागन रहो गाओ मुस्काओ तुम, जैसे लहराए गंगा लहराओ तुम, शान कुल के बड़े तेरे व्यवहार से, तेरे व्यवहार से बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से, बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से।
जा रही दूर मैं तेरे संसार से, तेरे संसार से, बाबुल कर दो विदा आज तो प्यार से।